हेलो दोस्तों, camzia के इस चैनल में मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। Prewedding Edit के इस सीरीज़ में आज हम सीखने वाले हैं masking और types of masking, यानी कितनी तरह की masking हम photoshop में कर सकते हैं। वैसे ही masking किसको कहते हैं और उसका उपयोग कैसे करें, और मैं ये masking आपको कंप्लीट बताने वाला हूँ और इसके कुछ सीक्रेट्स मैं आपसे शेयर करने वाला हूँ। और फ्रेंड्स, Prewedding Edit आप सीख रहे हैं इस सीरीज़ में, तो मैं बताना चाहता हूँ कि masking काफ़ी मायने रखता है, इसलिए आप ये masking का टॉपिक ध्यान से पढ़ें। तो पहले मैं सभी फ्रेंड्स को कहना चाहता हूँ कि अगर आपने camzia चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो क्लिक करके सब्सक्राइब करें, तो फ़ायदा ये होगा कि आपका कोई भी सेशन मिस नहीं होगा। तो चलते हैं masking की तरफ। तो masking में छः तरह की masking होती है। फर्स्ट वन है लेयर मास्क, सेकंड वन है ग्रेडियंट मास्क, थर्ड वन है वेक्टर मास्क, फोर्थ वन है क्लिपिंग मास्क, फिफ्थ वन है क्विक मास्क और आखिरी है चैनल मास्क। तो एक एक करके हम masking के बारे में देखेंगे। पहले हम लोग लेयर मास्क की तरफ जाते हैं। तो ये मैंने इमेज यहाँ पर ओपन की हुई है। तो अगर ये जो नीचे दिख रहा है तो ये masking का आइकॉन है। अगर मैं इसको क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर एक वाइट जैसे इमेज है वैसा एक स्क्वायर आ गया। तो आपको इमेज तो दिख रही है, तो फिर ये दबाने के बाद ये जो वाइट मास्क आ गया उसका यूज़ क्या है। तो अगर मैं ब्रश, ब्रश टूल एक्टिव कर देता हूँ, ब्रश टूल के लिए शॉर्ट की है बी। अगर मैं ब्रश टूल एक्टिव करता हूँ और मैं यहाँ पर पेंट कर रहा हूँ तो कुछ हो रहा है? नहीं हो रहा है, क्योंकि फोरग्राउंड में वाइट कलर है। अगर मैं एक्स दबाता हूँ तो एक्स से क्या होता है, एक्स से फोरग्राउंड बैकग्राउंड में जाएगा, यानी वाइट कलर यहाँ पर आ गया और ब्लैक कलर ऊपर गया। अगर मैं अभी ब्रश की साइड ब्रैकेट के टूल से मैं बढ़ा रहा हूँ, आपको पता तो होगा ये शॉर्ट की ब्रैकेट से ब्रश कम या ज़्यादा हम लोग कर सकते हैं, या ब्रश कम या ज़्यादा करने के लिए राइट क्लिक कीजिए और यहाँ से आप साइज़ उसकी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। हार्डनेस आप यहाँ से कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो मैंने बिल्कुल ज़ीरो रखा है हार्डनेस और साइज़ रखी है थ्री, थ्री हंड्रेड एंड सिक्स पिक्सल। तो इससे क्या होगा वो देखते हैं। अगर मैं यहाँ पर ब्रश कर रहा हूँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पर आ, कुछ इरेज के जैसा सिंबल आ रहा है या आ, ये हो रहा है।
मैं और ब्रश थोड़ा बड़ा करता हूँ और मैं सिर्फ यहाँ पर ब्रश ये किया है और मैं इसकी हार्डनेस बिल्कुल ज़ीरो रखी है और साइज़ रखी है 1700 पिक्सल और मैं ये कर रहा हूँ। तो एक्चुअली इमेज को कुछ हो रहा है क्या? अगर मैं इसको राइट क्लिक करके डिसेबल करता हूँ तो इमेज जैसे कि वैसे है, यानी मैं जो भी काम कर रहा हूँ वो कहाँ पर हो रहा है, तो वो मास्क पे हो रहा है। तो इसका यूज़ क्या है, तो इसमें आप इमेज को टच किए बिना यानी नॉन डिस्ट्रक्टिवली आप इमेज एडिट कर सकते हैं। अगर मैं एक्स दबाता हूँ तो क्या हो गया, फोरग्राउंड वाइट हो गया। और मैं अगर इसको पेंट कर रहा हूँ तो आप देख सकते हैं ये बिल्कुल क्लीन हो गया है, जैसी इमेज थी वैसे ही दिख रही है। तो ये बताने का मतलब ये है कि अगर समझो ब्लैक है तो ब्लैक क्या करता है, ब्लैक से आप अगर यहाँ पर देख सकते हैं, ये मैंने लार्ज थंबनेल में ही रखा है, अगर आप इसको देख सकते हैं तो जब यहाँ पर ब्लैक है तो इमेज दिखाई नहीं दे रही है। और अगर समझो मैं यहाँ पर प्योरली ब्लैक डालता हूँ, अगर मैं यहाँ पर प्योर ब्लैक कर देता हूँ तो आपको इमेज दिखाई नहीं देती है। और मैं यहाँ पर पूरा वाइट डालता हूँ तो आप देख रहे हैं पूरी इमेज दिखाई देती है। यानी क्या करता है, मास्क में वाइट क्या करता है तो इमेज दिखाता है और ब्लैक क्या करता है, इमेज हाइड करता है। देखिए मैंने ब्लैक दबाया है वहाँ पर तो इमेज पूरी हाइड हो गई। तो इसका यूज़ क्या है, तो जब हम लोग क्विक सिलेक्शन टूल या पेन टूल या आ, कोई भी सिलेक्शन टूल का इस्तेमाल करके इमेज को कट करते हैं तो इमेज जैसे कि वैसे रहती है और जो भी एडिटिंग है वह मास्क में हम लोग करते हैं। चलो दोस्तों, ये masking का कॉन्सेप्ट आपको समझ में आए इसलिए मैं और एक सर्कल से समझाने की कोशिश करता हूँ। पहले मैं मार्की टूल लेता हूँ, एम दबा के मैं मार्की टूल में आया, शिफ्ट एम दबा के मैंने सर्कल बनाया, फिर मैंने शिफ्ट ये ये जो है वह एलिप्टिकल है, अगर मैं शिफ्ट दबाता हूँ तो परफेक्ट सर्कल आता है और मैं कंट्रोल शिफ्ट एन दबा रहा हूँ। कंट्रोल शिफ्ट एन से क्या होगा, तो नई लेयर मेरी बनेगी और उसमें मुझे ऑल्ट बैक स्पेस से मैं फोरग्राउंड कलर फिल कर सकता हूँ। कंट्रोल जेड करता हूँ। फोरग्राउंड कलर बनाने का और एक तरीका है, एडिट में जाके फिल करके मैं अगर समझो इसमें फोरग्राउंड कलर डालता हूँ तो भी आप आपको वही ब्लैक कलर मिलेगा। मैं कंट्रोल डी करता हूँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने एक सर्कल ड्रॉ किया है। ये देखिए यहाँ पर एक सर्कल ड्रॉ किया है और मैं नीचे आता हूँ, ये जो अपना ऐड layer mask का सिंबल है उस पर क्लिक करता हूँ। आप देख सकते हैं यहाँ पर वाइट मास्क आई हुई है।
अगर मैं समझो कंट्रोल आई दबाता हूँ तो कंट्रोल आई दबाते समय मेक श्योर करना है कि आप ना कि इमेज पे सिलेक्शन हो, आपका मास्क पे सिलेक्शन होना ज़रूरी है। और मैं कंट्रोल आई दबाता हूँ तो आप देख सकते हैं, अरे ये तो गया। तो ये गया बोले तो क्या है, ये ब्लैक मास्क मैंने बनाया है। तो ब्लैक मास्क से क्या होता है, इमेज पूरी की पूरी दिखती है। और समझो मैंने फिर से कंट्रोल आई दबाया, देखिए आपको ये सर्कल दिखाई दे रहा है। तो वाइट क्या करता है, तो इमेज को, यानी जो ब्लैक कलर का सर्कल है या वो जो कोई भी इमेज है वो आपको वहाँ पर दिखाई देती है। तो इसका काफ़ी यूज़ है, जब हम लोग एडिट करने कर, करते हैं तभी इसका काफ़ी यूज़ होता है। तो आइए दोस्तों, इसमें मैं और एक चीज़ करके आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। मैं, मैंने फिर से एम दबाया, यानी मार्केट टूल पे आया और मैंने इसमें से आधा सर्कल सिलेक्ट किया है। फिर से मैं शिफ्ट दबाता हूँ, देखिए मैंने ये आधा सर्कल सिलेक्ट किया है। और मैं अभी मेक मेक श्योर करता हूँ कि मैं मास्क पे सिलेक्टेड हूँ और उसमें मैं क्या करता हूँ, तो फिर से मैं ब्लैक कलर फिल करता हूँ, ऑल्ट और बैक स्पेस। तो देखिए यहाँ पर क्या हो गया, यहाँ पर मैंने एक सर्कल बनाया है। ये सर्कल क्या किया, इस, इस सर्कल ने क्या किया, तो उसमें जो वाइट, ये जो ब्लैक पोर्शन है उस वजह से ये पोर्शन दिखना चालू हो गया। तो मास्क में अगर ब्लैक होगा तो क्या होगा, तो मास्क में अगर ब्लैक होगा तो आपको इमेज उतनी दिखनी चालू होती है। तो सर्कल जैसे के वैसे है, तो आप अनलिमिटेड टाइम आपको अगर एडिट करना है तो मास्क के बेटर ऑप्शन है। सो आपको ये चीज़ का, काफ़ी अच्छी तरह से समझ में आ गई होगी। अगर मैं शिफ्ट दबाता हूँ और मास्क पे क्लिक करता हूँ तो देखिए क्या हो रहा है, तो ये डिसेबल हो गया है। अगर मैं फिर से शिफ्ट दबा के यहाँ पर करता हूँ तो ये एनेबल हो गया, मास्क एनेबल हो गया। वही चीज़ मैं राइट क्लिक करके यहाँ पर देखिए डिसेबल layer mask भी कर सकता हूँ या राइट क्लिक करके एनेबल मास्क भी कर सकता हूँ। तो दो तरीके से, यानी जैसे मैंने बताया शिफ्ट दबा के आप आ, मास्क पे क्लिक करके डिसेबल कर सकते हैं, वैसे ही शिफ्ट दबा के आप एनेबल भी कर सकते हैं। दूसरी चीज़ है, अगर आप ये जो इमेज है और ये जो मास्क है इसमें आप देखेंगे तो एक लिंक का सिंबल दिया हुआ है। तो अगर मैं ये अनलिंक करता हूँ तो देखिए क्या होता है। अगर मैं मूव टूल पे आता हूँ और अगर मैं मास्क ये कर रहा हूँ, मास्क हिला रहा हूँ, तो आपको समझ में आ रहा है कि जो, जो भी मा, आ, मास्क में ब्लैक कलर है उसका उतना अंदर का पोर्शन ब्लैक में से दिखाई दे रहा है। और अगर मैं समझो वाइट घुमा रहा हूँ, ये देखिए मैं अभी मेक श्योर करता हूँ कि मेरा सिलेक्शन इमेज पे हो रहा है। तो आप देख सकते हैं सिलेक्शन वैसे के वैसे है और ये ब्लैक कलर का जो सर्कल मैंने बना हुआ है तो वो घूम रहा है। तो आपको लेयर कॉन्सेप्ट मेरे हिसाब से समझ में आया होगा। मैं फिर से ये पूरी की पूरी जो लेयर है मैं डिलीट करता हूँ। ये अभी आज हमने देखा है लेयर मास्क, एपिसोड में हम लोग देखते हैं ग्रेडियंट मास्क। तो आपने अगर हमारा चैनल जो है camzia उसको सब्सक्राइब नहीं किया हो तो आप सब्सक्राइब कीजिए और कोई भी एपिसोड मिस नहीं कीजिए, क्योंकि prewedding edit में masking का काफ़ी इम्पोर्टेंस है। Thank you very much.